नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों को देने वाला हूं। जितने भी हमारे लॉ ग्रेजुएट्स हैं उनके लिए तो सबसे खास तौर पे ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि आप अब नए यंग एडवोकेट के तौर पे एज अ लिटिगेशन अपने ज्वाइन करने वाले हो और जो लॉ स्टूडेंट्स हैं उनकी पढ़ाई के लिए भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा कि आप एक लॉयर हो तो एक लॉयर जो अपना chatgpt की मदद लेके अपने आप के जो अपने डेली वर्क होते हैं उसके कितना ईजी रह सकता है और जो वो अपने अर्निंग्स अपना जितनी भी वो अर्न करते हैं और इतनी मेहनत करके वो अपना ड्राफ्ट प्रिपेयर करते हैं तो उनका जो काम है सिर्फ और सिर्फ chatgpT की मदद से कितना इजी तरीके से हो सकता है। और मैं गारंटी देता हूं ₹1,00,000 तक आप अर्न कैसे कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ chatgpt की मदद लेने के बाद। आपका काम इतना ज्यादा आसान हो जाएगा कि आपको बिलीव नहीं होगा। बट मेरे ऐसे वर्बली बताने से आपको जो है इतना भरोसा परफेक्ट तरीके से होगा नहीं जब तक आप खुद इस चीज को एनालाइज नहीं करोगे। प्लीज ये जो चीज मैं आपको बताने वाला हूं आप ये प्रैक्टिकल बेस पे मेरी वीडियो देखने के बाद जरूर ये खुद ऑब्जर्व जरूर करिएगा, क्योंकि मैं जो आपको ये वीडियो बना रहा हूं ना तो इसके ऊपर मैंने खुद अपना पर्सनल रिव्यू देखा है, पर्सनल मैंने चेक करा है, मेरे को तो बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल लगा है और मेरा काम बहुत ही ज्यादा ईजी हो गया है। कॉन्ट्रैक्ट ड्राफ्टिंग के लिए, बेल पिटीशंस के लिए और भी अदर जो हमारे पिटीशंस के ड्राफ्ट्स होते हैं उसको पाने के लिए, कोई भी हमारा लीगल प्रोविजन है उसको डेप्थ में जानने के लिए, कोई, कोई भी केस है कि मैं भाई पूरे केस की जो जजमेंट आता है उसको मैं पढ़ने बैठूंगा तो मेरे को क्रक्स जब पता लगेगा। लेकिन मैंने chatgpt की मदद से जो इतना बड़ा केस का जो जजमेंट का जो क्रक्स था वो मेरे को बहुत ईजिली मिल गया, तो बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहां पे सर्च करा कि भाई हमारा जो ये chatgpt है इससे हम as an advocate, as a lawyer की लाइफ को कैसे चेंज कर सकते हैं, हमारा कितना ज्यादा ये बेनिफिशियल रहेगा हमारे एक वकील की लाइफ के अंदर। तो ये चीज मैंने देखी तो इसके अंदर मेरे को बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। फॉर एग्जांपल के तौर पे आपको पता होगा एक हमारा एडल्ट्री का सेक्शन होता है 497 ऑफ आईपीसी। आपको पता है अभी हमारे भारत के अंदर अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर हो चुका है कि अब जो है कोई भी एडल्ट्री का ऑफेंस कमिट करता है तो भाई कोई दिक्कत नहीं होती, कोई भी कानूनी अपराध आपका यहां पे नहीं बनता है, ठीक है, इतनी सी बात है। लेकिन बहुत सारे लोगों को यह पता ही नहीं होगा कि जो एडल्ट्री हमारा 497 ऑफ आईपीसी में जो अपराध मेंशन है उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीम कोर्ट ने कब करा, क्यों करा, क्या ग्राउंड थे वगैरह वगैरह। बट मेरे को केस का नाम ही आता Joseph Shine versus Union of India. तो मैंने यहां पे अपना सर्च पे अपना Joseph Shine versus Union of India की बात को डाला तो इसके बाद मेरे को आ, सीधे तौर पे एक चीज पता लगी कि भाई सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट है, सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करा, क्यों करा, एकदम मेरे को क्रक्स के अंदर दो चार चार लाइन के अंदर सारी बात पता लग गई। अब मैं इसको पूरे जजमेंट को पढ़ने बैठूंगा तो मेरे को पूरा जजमेंट पढ़ के फिर मेरे को क्रक्स समझ में आएगा, लेकिन chatgpt की मदद से हमको बहुत ईजिली मिल गया। अब ऐसे ही मैं अपना एक हिंदू लॉ का टॉपिक पढ़ रहा था तो मैंने यहाँ पे इसी ऑब्जर्वेशन के लिए, रिव्यू के लिए यहां पे डाला कि भाई कंडीशंस क्या क्या होती है हमारे वैलिड मैरिज की। तो मैंने लिखा कंडीशंस ऑफ हिंदू मैरिज, यहां पे पूरी डिटेल्स निकल के आ गई। मतलब एक तरीके से इन्होंने साफ तौर पे बता दिया, देखिए as per section number five of Hindu marriage act 1955 हमारे को कंडीशंस ऑफ हिंदू मैरिज के बारे में बता रखा है। फिर इसके ऊपर हम सेक्शन नंबर सेवन का इंप्लीकेशंस करेंगे कि भाई क्या क्या जो है हमारा सेरेमनीज और जो हमारी राइट्स होती है उसका भी पालन करना होता है। फिर हमारा सेक्शन नंबर एट आता है रजिस्ट्रेशन ऑफ द मैरिज भी, क्या हमारा ये कंप्लायंस करने के बाद क्या हमारी जो हिंदू मैरिज होती है क्या वो वैलिड जब मानी जाती है। इन्होंने केवल सात पॉइंट्स बता दिए, मेरा काम आसान हो गया। तो मेरे को एक मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं कि जो बच्चे जो अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहां से आप अपना टॉपिक लिखो, क्रक्स के अंदर आपको सारी बात याद आ जाएंगी। फिर आपका अपना जो पढ़ाई लिखाई आपने कर रखी है वो आप अपना जज कर पा सकते हो कि भाई हाँ मैंने यही पॉइंट्स पढ़े हैं। पहली बात तो आपके दिमाग में एक तो रिवीजन हो गई, दूसरा क्लियर हो गया। अब मैं एडवोकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, जिसको कॉन्ट्रैक्ट का ड्राफ्ट मैंने यहां पे डाला था कि भाई मेरे को बेल पिटीशन का ड्राफ्ट दो, भाई पूरा का पूरा ड्राफ्ट उन्होंने टाइप करके मेरे को सेंड कर दिया। बस मेरे को क्या काम करना है, पार्टीज का नाम यहाँ पे इंसर्ट करना है और जो ग्राउंड है वो इंसर्ट करने है, काम खत्म हो गया मेरा। अब मैं जो है अगर इंडिविजुअली अगर बिना chatgipt की मदद से कोई भी बेल पिटीशन का ड्राफ्ट प्रिपेयर कर रहा हूं तो पहले मेरे को गूगल पे इतने सारे ड्राफ्ट देखने पड़ेंगे, उसके बाद फिर उसको जो है मेरे को टाइप करना पड़ेगा। यहां पे तो पूरा मेरे को टाइप होके आ गया, तो टाइप होके मेरे को जस्ट कॉपी करना है, अपना वर्ड डॉक्यूमेंट पे जाके पेस्ट करना है, और जो थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशंस है, पार्टीज का नाम हो गया, कोर्ट का नाम हो गया, ग्राउंड का नाम हो गया, अपना नाम हो गया एज अ काउंसिल, पिटिशनर का नाम हो गया, रिस्पोंडेंट का नाम हो गया, बस ये थोड़े बहुत चेंज करके मेरा पूरा का पूरा ड्राफ्ट मैक्सिमम टू मैक्सिमम पंद्रह से बीस मिनट के अंदर प्रिपेयर हो जाएगा। पर ये पंद्रह से बीस मिनट में उन लोगों के लिए बोल रहा हूं जिनका ऑलरेडी हाथ अच्छा सा सेट है। अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हो तो उसके आपको आधा घंटा पौना घंटे के करीब फोर्टी फाइव मिनट्स तक लग सकता है, क्योंकि पहले आपकी ड्यूटी होगी कि आप एक एडवोकेट हो और यंग एडवोकेट हो और आप अभी फ्रेशर हो, तो आपको पूरा पहले ड्राफ्ट का एक पैटर्न समझना पड़ेगा। और अब मैंने यहाँ पे सर्च करा था कि मेरे को कॉन्ट्रैक्ट का एग्रीमेंट जो होता है हमारा उसका ड्राफ्ट प्रिपेयर करके दीजिए, पूरा का पूरा ड्राफ्ट इन्होंने मेरे को हाथों हाथ पूरा टाइप करके प्रिपेयर करके दे दिया। तो एज अ लॉयर की लाइफ के लिए तो chatgpt is very very good thing, ठीक है, याद रखिएगा। बट इसके अंदर ना कुछ एक बात यह भी आती है कि chatgipt है क्या, पहले मैं आपको ये भी बता देता हूं, सिंपल सी बात है। chatgipt एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक तरीके से एल्गोरिथम है, एक प्रोग्राम है जो ओपन एआई की तरफ से लॉन्च करा गया है। इनका काम कुछ बस सिंपल सा ही होता है कि भाई आपका एज अ रोबोट के तौर पे आपको कुछ टाइप करना है, वो अपना दिमाग लगा के आपको सारी चीज वो निकाल के दे देगा। और यहां पे मेरे को एक चीज ड्रॉबैक वाली ये चीज नजर आई है कि आपको जो मटेरियल मिल रहा है ना वो 2021 तक का मिल रहा है। अब 2022 के अंदर आप जैसे मान लेते हैं कोई भी सुप्रीम कोर्ट का रिसेंटली एक जजमेंट आया है, उसको मैं सर्च कर रहा हूं, वो नहीं मिल रहा मुझे, ठीक है। आ, जो मेरे 2021 से आपके उससे पहले वाले जजमेंट्स हैं मेरे को वो सब मिल रहे हैं, सारी चीजें मेरे को वो मिल रही हैं। तो मेरे हिसाब से आने वाले टाइम में कुछ अपडेट आएगी तो वो अब नया नया अपना इंफॉर्मेशन इंसर्ट करते रहेंगे ओपन एआई के तौर पर, जिन्होंने अपना पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म लॉन्च करा है, जो बहुत बढ़िया बात है। अब इसके अंदर मैं जो आपको ड्रॉबैक की बात कर रहा था, जो वकीलों के लिए एक लिमिटेशन है, मतलब एक ड्रॉबैक है, एक बेकार बात है। क्या बेकार बात इन द सेंस, मेरे हिसाब से बेकार बात मान लो या अपना पॉइंट ऑफ व्यू मान लीजिए, यहां पे ना एक एग्जैक्ट लीगल एक्सपर्टीज की इंफॉर्मेशन नहीं है। जैसे कि मैंने अभी आपको एग्जांपल के तौर पर बताया था कि कंडीशन ऑफ हिंदू मैरिज मैंने लिखा, तो उन्होंने ना मेरे को पर्टिकुलरली सेक्शन नहीं बताए, इन्होंने मुझे पर्टिकुलरली देखो सेक्शन आप फाइव पढ़ोगे तो उसमें पांच आपको ग्राउंड बता रखे हैं, ठीक है। आप अगर सेक्शन नंबर सेवन पढ़ोगे तो उसमें दो ग्राउंड बता रखे हैं, सेक्शन नंबर एट में आप पढ़ोगे तो आपको छह सात ग्राउंड देखने को मिलेंगे, तो वो स्पेसिफिकली मुझे नहीं बता रखा, बट उन्होंने मोटी मोटी बात बता दी थी कि भाई अगर किसी को अपनी हिंदू मैरिज अपनी करनी है तो उसके ये वैलिड पॉइंट्स होने चाहिए। तो इसमें मेरे को मेरे को पूरा भरोसा बिल्कुल chatgipt का जो मटेरियल है इस पर भरोसा नहीं कर, मैं कर पाऊंगा, ठीक है। इसमें मेरे को अपना बेयर एक्ट भी इन्वॉल्व करना पड़ेगा, सुप्रीम कोर्ट की या हाई कोर्ट की गाइडलाइंस जो इशू करी है वो भी इन्वॉल्व करनी पड़ेंगी। बट यहां पे मेरे को बात आती है लीगल एक्सपर्टीज जो है यहाँ पे इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है, याद रखिएगा। और ये एक अपना रोबोट है तो इसमें तो आपको अपना माइंड भी लगाना पड़ेगा एज एन एडवोकेट। तो ये चीज मेरे को ड्रॉबैक में देखने को मिली। अब यहां पे जो है ना chatgipt जो है ना वो एक तरीके से दोनों, दोनों पार्टी के पक्ष में बात नहीं करता, वो बस एक ही पार्टी एक ही कंटेक्स्ट के ऊपर बात करता है। आप अगर कोई भी अपना लीगल प्रेसिडेंट भी चूज करोगे तो वो chatgipt क्या मानता है अपने मुताबिक वही आपको बताएगा। तो दोनों पक्षों के तौर पे आपको बात देखने को नहीं मिलेगी। तो यहां पे जो है लिमिटेड कंटेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट है यहाँ पे, तो ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब इसके अंदर जो है लीगल कॉन्सेप्ट की मैंने आपको अंडरस्टैंडिंग बता दी, यहाँ पे भी आपको लैक देखने को मिलेगा। और पूरा का पूरा आप इसके ऊपर रिलायंस मत कर लेना कि भाई हाँ जो ये बात बोल रहा है बिल्कुल सही बोल रहा है। हालांकि मैंने कहा ना 2021 तक यहाँ पे मटेरियल अवेलेबल है, 2022 में मान लेते हैं सुप्रीम कोर्ट ने कोई प्रोविजन को ओवररूल्ड कर दिया, ठीक है, स्ट्रक डाउन कर दिया, तो वो आपको वहां पे अवेलेबल नहीं होगा। आप इस मटेरियल को पिक करके कोर्ट के अंदर आर्ग्यूमेंट करने बैठ जाओगे तो सॉरी, तो आप वहां पे थोड़ा सा दिक्कत वाली बात आपको आ जाएगी। तो रिलायंस हम पूरा नहीं कर सकते, बट मैं कह रहा हूं कि बहुत ज्यादा ईजी काम हो जाएगा आपके लिए। जो आप बेसिक अपना as an advocate problem face करते हो, इश्यूज फ्रेम देखने को मिलते हैं, वो आपको chatgipt की मदद से आपके लाखों रुपए आराम से अर्न आप इजीली कर सकते हो, याद रखिएगा। तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया चीज है। तो अगर आप इसको अपना लाइफ के अंदर इन्वॉल्व करोगे तो आपको बहुत फायदा मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे आपको बेल पिटीशन का फाइल कैसे करते हैं मैंने लिखा है यहाँ पे, बहुत सारे यंग एडवोकेट्स हैं, उनको कोई बताने वाला नहीं होता कि भाई मैं जो है अपनी बेल पिटीशन कैसे फाइल करूंगा। इन्होंने पूरा का पूरा प्रोसेस बता दिया कि आपको पहले फॉर्म लेना पड़ता है, फॉर्म का फॉर्म भरना पड़ता है, इतने की टिकट लगती है, ये होता है वो होता है, सारा पूरा उन्होंने मुझे प्रोसीजर बता दिया कि how to file a bail application before the court, बस इतना लिखना है, आपको पूरा फॉर्मेट शो हो जाएगा। तो ऐसे हजारों क्वेश्चंस आपके दिमाग में आते होंगे, हजारों टॉपिक्स आपके दिमाग में आते होंगे, वो टॉपिक बस यहाँ पे आप लिख दीजिए, Hindi और English दोनों लैंग्वेजेस में आपको ये मिल जाएगा। तो ये बहुत बढ़िया बात है। अगर आपको कोई स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट प्रिपेयर करनी है कि भाई मैं एज एन एडवोकेट अपीयर हो रहा हूं अपने केस के अंदर, तो मुझे स्क्रिप्ट बना के दीजिए कि मैं कोर्ट के अंदर आर्ग्यूमेंट जो करूंगा उसकी क्या एक स्क्रिप्ट होगी, वो भी स्क्रिप्ट आपको प्रोवाइड करा रहा है chatgipt। तो बहुत बढ़िया बात है, याद रखेगा। तो इसलिए आपकी जो अर्निंग है एज एन एडवोकेट बहुत अच्छे से इंक्रीज इसकी मदद से हो सकती है, याद रखिएगा। अवेलेबल आपके पास सारी चीजें हैं, अब फायदा कितना कौन कितना उठा सकता है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, याद रखिएगा। वीडियो अगर इंफॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा और वीडियो को शेयर करके प्लीज और प्लीज एज एन एडवोकेट लोगों को अवेयर करना आपकी जिम्मेदारी है, जैसे मैं अपनी जिम्मेदारी निभा रहा हूं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।